हेलो फ्रेंड्स सोना रसोई में आपका स्वागत है सोना रसोई में बनने जा रहा है बटर डाल मखनी ये डाल आपको बहुत पसंद आएगी वीडियो को आप लाज तक देखेगा लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा चलिए बनाना शुरू करते अपनी डाल मखनी डाल मखनी बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी काली खड़ी उरत की डाल वनफोर्ट कटोरी राजमा जिसको मैंने ओवरनाइट सोक कर लिया है और मैंने इसे किस कटोरी से नापा है ये पांस टमाटार है जिसकी मैंने प्यूरी तियार कर लिये 50 ग्राम बटर दो दूद लिया है सबसे पहले हम दाल उबालेंगे डाल में पानी हम उतना डालेंगे जिससे हमाँ दाल से थोड़ा उपर ही रहे उसमें एक चम्मच घी डाल देंगे आधा चम्मच कासमीरी लाल मिर्च आधा चम्मच धनिया पाउडर वन फो टी स्पून हम गरम मसार डालेंगे उसमें एक चम्मच नमक डालेंगे और फिर ठककन लगा देंगे उसमें तीन से चार सीटी लगाने के बाद हम उसे 30 से 40 मिन लो फ्लेम पे रखेंगे ताकि दाल हमारी अच्छी से गल जाए अब हमें दाल को बॉइल कर लिया है इसका तड़का बना लेंगे एक पड़ा चम्मच देशी घीलेंगे और एक चम्मच बटर डालेंगे थोड़ा सा गरम हो जाए उसमें हम हींग डालेंगे अध्रक लहसुन तूरी मेथी डालेंगे एक चम्मच कासमेडी लाल मिट्स और तमाटर की प्यूरी डालेंगे और उसको चलाते हुए भूनेंगे तमाटर अल्मूस्ट भून चुके हैं अब डाल डालेंगे अब हम डाल को मिक्स कर लेंगे इसमें 300 ml दूट डाल देंगे और लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तर पकाएंगे अब इसमें फिर से कासमीरी मिर्च डालेंगे धनिया पाउडर गरम मसाला पाउडर जीरा पाउडर और नमक टेस्ट के कोर्डिंगम डाल देंगे नमक हम थोड़ा पहले भी डाल चुके हैं इन सब को हम मिक्स कर लेंगे और 5 मिनट धीमी आज पे इसको और पका लेंगे लास्ट में एक चम्मच बटर आधा चम्मच गरम मसाला और इसमें बचे हुई कस्तूरी मेथी डाल देंगे इससे डाल का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इस तरह से आप डाल बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी इसमें आप थोड़ी सी क्रीम डाल दीजे ये ऑप्शनल है अगर आप पास क्रीम हो तो डालिए वरना आपके पास अगर ताजी मलाई हो तो उसको भी फे क्रीम और कस्तूरी मेथी से कार्णिश करेंगे तैयार है हमारी दाल मखनी आप अपने घर में इसे बनाएए आपको ये बहुत पसंद आएगी और कमेंट बॉक्स में बताईए कि कैसी लगी आपको ये रसिपी